वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं आप सबको यूट्यूब चैनल इंग्लिश Literature पे वेलकम कहती हूँ। आज जो पोइम हम कवर करने जा रहे हैं इस लेक्चर के अंदर दैट इज़ Chaucer, जिसको लिखने वाले हैं Ted Hughes. Chaucer कौन थे? ये बेसिकली हिस्ट्री के एक इम्पॉर्टेंट लिटरेरी फिगर काउंट होते हैं। इनको father of English poetry, father of English literature भी कहा जाता है। इनका इंग्लिश Literature के अंदर, इंग्लिश लैंग्वेज के अंदर बहुत ज़्यादा कंट्रीब्यूशन है और फोर्टीन सेंचुरी में सबसे डोमिनेंट नेम इनका ही है। और अगर कोई Literature का स्टूडेंट हो, उन्हें Chaucer के बारे में पता ना हो, तो वो स्टूडेंट Literature का काउंट हो ही नहीं सकता, ठीक है। तो इसलिए मैंने आपकी आसानी के लिए Chaucer के ऊपर डिटेल लेक्चर बनाया हुआ कि Chaucer कौन थे, कहाँ से बिलोंग करते थे, इनका राइटिंग स्टाइल कैसा था, इनका कंट्रीब्यूशन इंग्लिश लैंग्वेज के अंदर, इंग्लिश Literature के अंदर, पोइट्री के अंदर, डायलेक्ट के अंदर, ठीक है। तो मतलब ओवरऑल जितने भी एस्पेक्ट्स हैं Chaucer के वो मैंने सारे कवर किए हुए हैं, तो मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगी। आप उस लेक्चर को सुनेंगे तो आपको Chaucer के ऊपर ओवरऑल कमांड हो जाएगा। इसके अलावा Chaucer का most important literary work the Prologue to the Canterbury Tales, इसके ऊपर मैंने डिटेल से लेक्चर बनाए हुए हैं ईच करेक्टर पे वन बाय वन। आप अगर Prologue to the Canterbury Tales पढ़ना चाहें तो मैं वो भी लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगी, उस लिंक के थ्रू आप उन लेक्चर्स को अप्रोच कर सकते हैं। ये बातें मैंने क्यों बताई? क्योंकि ज़रूरी थी, क्योंकि जो हमारे करंट राइटर हैं Ted Hughes, ये Chaucer को इनकी राइटिंग की बेस पे प्रेस करने वाले हैं इस पोएम के अंदर। कह सकते हैं कि ये पोएम जो है ट्रिब्यूट है Chaucer के लिए Ted Hughes की तरफ से, क्योंकि Ted Hughes बहुत बड़े एडमायरर थे Chaucer के। इवन के इनका खुद का कहना है, one point which is very important वो नोट कर लें। राइटर कहते हैं one poet I have read more than any of these is Chaucer. कि जो हमारे राइटर है उन्होंने सबसे ज़्यादा Chaucer को पढ़ा है, उनकी राइटिंग को पढ़ा है, और इनका कहना ये भी है कि जो अच्छा पोइट होता है उसको बार बार पढ़ा जाता है। तो इन्होंने बार बार Chaucer को पढ़ा है और Chaucer से इतना इम्प्रेस हुए कि उन्होंने उनको ट्रिब्यूट देने के लिए एक पोएम लिख दी जो कि Chaucer के नाम से ही लिखी, जिसमें Chaucer के स्टाइल की तारीफ़ करेंगे, उनके रियलिस्टिक एटीट्यूड की तारीफ़ करेंगे, उनके जो the Prologue the Canterbury Tales है उसको अप्रिशिएट करेंगे, एंड देन वो क्रिटिक्स जो कि Geoffrey Chaucer के अगेंस्ट रहे हैं उनको क्रिटिसाइज भी करेंगे। अब क्रिटिसिज्म दो तरह का होता है, पॉजिटिव भी होता है, नेगेटिव भी होता है। राइटर उनको अप्रिशिएट करता है जो पॉजिटिव क्रिटिसिज्म करते हैं टूवर्ड्स Chaucer, लेकिन ऑन द अदर हैंड जो लोग नेगेटिव क्रिटिसिज्म करते हैं Chaucer की राइटिंग के बारे में, Chaucer के बारे में, राइटर उनसे सख्त नाराज़ होता है।
इसीलिए राइटर ने अपना अग्रेशन शो करने के लिए टुवर्ड्स those जो कि चौसर के बारे में नेगेटिव क्रिटिसिज्म करते हैं, राइटर ने ये एक पोएम लिख दी जिसमें उनको ये आंसर कर रहा है। उनके लिए ये सो कॉल्ड क्रिटिक्स का वर्ड यूज़ करता है, लेस नॉलेजेबल स्कॉलर्स का वर्ड यूज़ करता है, काउस का वर्ड यूज़ करता है और कहता है क्रिटिक ऐसे क्रिटिक हैं जो कि तब्दीली को, चेंज को पसंद नहीं करते। और Chaucer वो पर्सन था जो कि Literature के अंदर इंग्लिश लैंग्वेज को लेके आया था और एक चेंज लेके आया था, एक न्यू पैटर्न के अंदर इसने लिखना शुरू किया था। तो एनी हाउ हमारी जो पोएम की टेक्स्ट है, लाइन बाय लाइन एनालिसिस हम शुरू करते हैं। तो पोएम की जो ओपनिंग लाइंस हैं, ठीक है, बिल्कुल स्टार्ट वाली दो लाइंस, ये हमारे राइटर ने जेफ्री Chaucer की पोएम है the prologue to the Canterbury Tales, उसकी ओपनिंग लाइन है, उनको यहाँ पे कोट किया है। और इस तरह से ये Chaucer की राइटिंग को अप्रिशिएट कर रहे हैं कि उनकी राइटिंग की जो फर्स्ट टू लाइंस जो पोएम है वो उठा के अपने ही वर्क में कोट कर दी। When that April with his shower suit, the drought of March had burst to the root. अब यहाँ पे इन लाइंस में क्या बताया गया हुआ है, अप्रैल की बात की गई है कि जब अप्रैल आता है तो उससे रेन शुरू होती है और अप्रैल अपने साथ स्प्रिंग का सीज़न लेके आ रहा है और हर तरफ बारिश बरस रही है। जो मार्च की रफनेस थी, जो ड्राइनेस थी, वो ख़त्म हो चुकी हुई है और अप्रैल अपने साथ अपनी एक वर्थ लेके आया है, वैल्यू लेके आया है, जिससे स्प्रिंग का सीज़न आ गया है। अब जब स्प्रिंग का सीज़न आया है तो happiness is everywhere, rain is everywhere. और जहाँ पे बंजर पौधे थे, जहाँ पे ड्राई लीव्स थे, ड्राई फ्लावर्स थे, वो सब के सब दोबारा खिलना शुरू हो गए हैं। तो अप्रैल क्या है, सीज़न ऑफ रीबर्थ है, सीज़न ऑफ रिवाइवल है, ठीक है, क्योंकि वहाँ पे स्प्रिंग आ गया। स्प्रिंग का सीज़न सिंबलाइज करता है रीबर्थ को, रिवाइवल को, दोबारा से किसी चीज़ के पैदा होने को। तो राइटर यहाँ पे Chaucer की लाइंस कोट करता है और यहाँ पे बताना चाहता है कि Chaucer की राइटिंग रियलिस्टिक एलिमेंट रखती है, Chaucer की राइटिंग नेचुरल एलिमेंट रखती है, नेचर को डील करती है, क्योंकि अप्रैल का आना, स्प्रिंग का आना, बारिश का होना, ये सब क्या है, नेचुरल एलिमेंट है, ठीक है। मार्च की ड्राइनेस को ख़त्म हो जाना, ये सब क्या है, नेचुरल एलिमेंट है। तो कहता है Chaucer की राइटिंग जो है अपने अंदर नेचुरल एलिमेंट रखती है, अपने अंदर एक रियलिस्टिक अप्रोच रखती है, इसीलिए Chaucer सबसे टॉप पे आता है। इसकी पोइटिक क्वालिटी की अपनी वर्थ है, अपनी वैल्यू है। और इसके अलावा Chaucer ने ब्यूटीफुली इमिटेट किया नेचर को अपनी राइटिंग के अंदर, इसने नेचर को एक न्यू फ्रेशनेस प्रोवाइड की है। और ये पहली दो लाइंस एल्यूजन भी है। एल्यूजन किसे कहते हैं? एक ब्रीफ और इनडायरेक्ट रेफरेंस को, जो किसी पर्सन के बारे में हो सकता है, प्लेस के बारे में हो सकता है, चीज़ के बारे में हो सकता है, आइडिया के बारे में हो सकता है, या फिर किसी कल्चरल हिस्टोरिकल प्लेस के बारे में हो सकता है, या फिर लिटरेरी या पॉलिटिकल सिग्निफिकेंस के बारे में, सिग्निफिकेंस के बारे में हो सकता है। मतलब कोई भी रेफरेंस और वो रेफरेंस आप क्लियरली वर्ड्स नहीं यूज़ करते, इनडायरेक्टली कोट करते हो। जैसे कि हमारे पास सामने लाइंस आई, मेंशन नहीं किया कि कैंटरबरी टेल्स की लाइंस हैं, मगर ये लाइंस डाल के पता लग गया कि चौसर के बारे में यहाँ पे ट्रिब्यूट दिया जा रहा है, चौसर को रेफ़र किया जा रहा है। और सिंपली अगर आपने याद रखना तो ये याद रखना है कोई भी रेफरेंस होता है जिसके अंदर किसी फेमस प्लेस, पर्सन, इवेंट या लिटरेरी वर्क के बारे में बात की जाती है। तो Ted Hughes ये कहना चाहता है कि ये एक फोर्टीन सेंचुरी का पोइट चौसर, जिसने पोइट्री शुरू की, इसने क्या किया, इसने एक्सपेरिमेंटेशन की मीटर के साथ, लैंग्वेज के साथ। कहते हैं इसकी एक्सपेरिमेंटेशन की बेस पे जो मॉडर्न पोइट्री है उसको वेज मिले, मतलब उसके लिए रास्ता हमवार हुआ। चौसर की पोइट्री रियलिज्म बेस्ड थी और इसी बेस पे मॉडर्न पोइट्री को भी रियलिस्टिक अप्रोच सीखने को मिली due to the writings of Chaucer. फिर राइटर कहता है at the top of your voice where you swayed on the top of a stile. Stile कहते हैं एक काइंड ऑफ सीढ़ी की तरह की होती है, मतलब अरेंजमेंट होते हैं स्टेप्स के जिसके थ्रू लोग कोई कोई फेंस हो या वॉल हो उसे चढ़ के ऊपर जाते हैं। सिंपली सीढ़ी की तरह का होता है ये बना हुआ। यहाँ पे राइटर कहता है जो रीडर है ना, यानी कि पढ़ रहा है चौसर के बारे में, बोल रहा है, उसके बारे में बात कर रहा है कि तुम एक सीढ़ी के ऊपर खड़े होकर अपनी आवाज़ को बुलंद करते हो। Your arms raised, तुम्हारे बाजू उठे हुए होते हैं, समवट फॉर बैलेंस, कुछ बैलेंस के लिए, somewhat to hold the reins of straining attention. Straining मतलब जोर डालना, दबाव डालना, कि तुम जोर डालते हो, दबाव डालते हो कि तुम्हारी तरफ लोग मुतवज्जा हो। यहाँ पे जो Ted Hughes है वो किससे कंसर्न कर रहा है? क्रिटिक के साथ। कौन क्रिटिक? जो कि नेगेटिव वे में क्रिटिसाइज करते हैं चौसर को। उनको कह रहा है कि तुम स्टाइल पे खड़े होकर ज़ोर ज़ोर से अपना बाजू हिला हिला कर बात कर रहे हो कुछ बैलेंस के लिए, या फिर इस चीज़ के लिए लोग तुम्हारी तरफ मुतवज्जा हो। क्या कहते हो? ऑफ your imagined audience, वो ऑडियंस जो तुम्हारे सामने बैठी हुई है, इमेजिन्ड, रियल में मौजूद नहीं है, यूटोपियन है। और तुम उनसे कहते क्या हो? You declaim Chaucer, तुम चौसर के बारे में बात बातें करते हो, to a field of cows. Cows का वर्ड यहाँ पे इसने क्रिटिक्स के लिए यूज़ किया है, क्रिटिक्स जो कि नेगेटिव वे में क्रिटिसाइज कर, कर, करते हैं चौसर को, ठीक है। काउ का काम क्या होता है? काउ एक फील्ड में जाती है, जाके वहाँ पे चारा खाती है और रेगुलरली यही कुछ करती है। और जो क्रिटिक है वो क्या चाहते हैं? कहता है क्रिटिक का भी यही काम है, क्रिटिक जो है वो कोई भी न्यू ट्रेंड नहीं चाहते, वो ओल्ड आइडियाज़ ही चाहते हैं, जैसे कि काउ ओल्ड आइडियाज़ अपने पास रखना चाहती है। क्रिटिक जो है वो उन्हीं आइडियाज़ की प्रैक्टिसिंग और प्रीचिंग करना कंटिन्यू रखना चाहते हैं।
अभी जहाँ पे जानवरों को रखा जाता है वहाँ पे फेंस लगी होती है, बाड़ लगी होती है, उस बाड़ के ऊपर एक स्टाइल सीढ़ी लगी होती है। तो यहाँ पे बेसिकली इसने एक फील्ड की इमेज क्रिएट की है, एक खेत का इमेज क्रिएट किया है, वैसा खेत जहाँ पे जानवर यानी कि काउस को रखा गया हो और वहाँ पे एक स्टाइल बनी हो, एक सीढ़ी बनी हो और उस सीढ़ी के ऊपर खड़े होकर एक गाय खड़ी होकर ऊंची ऊंची अपना लेक्चर दे रही है, किसके अबाउट? Chaucer के अबाउट। और यहाँ पे Ted Hughes कहना ये चाह रहा है कि तुम Chaucer को अंडरस्टैंड कर नहीं पा रहे, फिर भी तुम डिक्लेम्ड यानी कि उसके बारे में दावा करते हो और उसके बारे में नेगेटिव इमेज क्रिएट करते हो। फिर कहता है Chaucer कौन है? And the spring sky had done it with its flying laundry. Spring sky यहाँ पे रेफर कर रहा है Chaucer के वर्क को, जैसे कि पीछे पढ़ा ना अप्रैल, अप्रैल मंथ है स्प्रिंग का, स्प्रिंग से आती है rebirth, revival, happiness, everywhere rain, freshness, newness. तो कहते हैं spring sky had done it. यहाँ पे स्प्रिंग स्काई बेसिकली Chaucer के लिए वर्ड यूज़ किया है कि जो Chaucer है ना वो काम कर चुका है, उसने यह काम किया है with its flying laundry. Laundry का काम क्या होता है? सफाया करना। तो क्या क्या है इसने कहता है Chaucer ने भी आके जो पुराना Literature था यानी कि जो ओल्ड ट्रेडिशन थे, जो ओल्ड ट्रेंड्स थे, जो कि utopian work based work produce किए जा रहे थे, इमेजिनेशन बेस्ड वर्क प्रोड्यूस किए जा रहे थे, उनका सफाया कर दिया। अब यहाँ पे कैसी इमेजिनेशन की बात की जा रही है, वो जिसमें रियलिटी ना बताई जाए। कहता Chaucer एक न्यूनेस लेके आया है, Chaucer रियलिटी को लेके आया है। Chaucer का जो पीस ऑफ वर्क है they all are realistic based, और उसमें जो करेक्टर है वो भी रियलिस्टिक है, लाइफ लाइक पिक्चर्स है। Chaucer ने एक न्यू एरा इंट्रोड्यूस कराया है। ये स्प्रिंग स्काई जो है ये न्यू एरा के लिए भी वर्ड यूज़ किया गया है। ये एक इंपॉर्टेंट वर्ड है क्योंकि यहाँ पे देखिए जो स्प्रिंग का ऐसे वो कैपिटल वर्ड में लिखा है। और लॉन्ड्री यहाँ पे सिंबलाइज करिए कि वो चीज़ जो कि पुराने का सफाया कर दे, बिल्कुल ख़त्म कर दे पुराने को, न्यूनेस लेकर आए, ठीक है। मॉडर्निटी यहाँ पे, सॉरी लॉन्ड्री यहाँ पे मॉडर्निटी को सिंबलाइज कर रही है। The new emerald, emerald basically एक स्टोन है ग्रीन कलर का, और एमराल्ड जो है वो ड्रैगन फ्लाई को भी कहते हैं जो कि ग्रीन कलर का होता है, एक मॉथ। यहाँ पे बेसिकली एमराल्ड सिंबलाइज कर रहा है एक जेम को, एक पत्थर को, एक मतलब स्टोन, एक हीरे को, और वो हीरा क्या है? Chaucer का राइटिंग स्टाइल, Chaucer का work, Chaucer contribution in literature. Of thorns, the hawthorn and blackthorn. अब जो हैथॉर्न है ये भी बेसिकली क्या है, ये सारा कुछ फूलों की झाड़ियाँ जो होती है उनको कहते हैं। ब्लैक थॉर्न अगेन सेम फूलों की झाड़ियाँ होती हैं, लेकिन ब्लैक कलर लिंक्ड होता है इसके साथ। ये सब जो है नेचुरल ऑब्जेक्ट्स हैं। तो राइटर यहाँ पे Chaucer की राइटिंग को नेचर लाइक राइटिंग कहना चाहता है कि तुम्हारी जो है ना राइटिंग वो new emerald of the thorns and the hawthorns and the blackthorn जैसी है, मतलब फ्लावरी राइटिंग है, नेचुरल राइटिंग है, नेचर को मेनली डील डील करती है और रियलिस्टिक वे में प्रेजेंट करती है।
And one of those bumpers of champagne champagne कहते हैं बेसिकली एक काइंड ऑफ वाइन होती है। कहते हैं अब क्या होता है, वन ऑफ दोज, यानी कि इसने दो ग्रुप्स की बात की है इसके अंदर, और उन ग्रुप में से एक ग्रुप है वो क्या है, बम्पर्स ऑफ कैंपेन। क्या कहते हैं, उन्होंने नशा किया हुआ है, वाइन की हुई है, वाइन पी के you snatch unpredictably from pure spirit. अब वो जो दो ग्रुप है ना, मतलब लोगों के दो ग्रुप बनाए हैं, एक जो है क्रिटिक्स है और दूसरे रीडर है, ठीक है। अब क्रिटिक्स जो है वो लिसनिंग कर रहे हैं। अब क्या है, कहते हैं तुम में से वो जो दो ग्रुप है ना, उनमें एक ग्रुप में वाइन पी हुई है, नशे के अंदर धुत हैं, नशे में सुन रहे हैं, और वो जो नशे में सुन रहे हैं वो तुम्हारी तरह के रियल करैक्टर्स नहीं बना सकते। मतलब जैसे रियल करैक्टर्स Chaucer ने बनाए हैं वो वैसे के रियल करैक्टर्स नहीं बना सकते, क्योंकि Chaucer ड्रंकन नहीं था, ये ड्रंकन पोइट है। तो यहाँ पे राइटर जो है वो ड्रंकन पोइट को और न्यू राइटर्स को क्रिटिसाइज़ कर रहा है। तो ये जो दो लाइंस है ये इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यहाँ पे ये न्यू राइटर को क्रिटिसाइज़ कर रहा है कि वो रियल स्पिरिट, वो प्योर स्पिरिट जो कि Chaucer ने इंस्टिल किया था करेक्टर्स के अंदर, ये जो न्यू जो राइटर होते हैं ये ड्रिंकिंग करके आ जाते हैं, ये वही स्पिरिट जो कि Chaucer ने डाली थी अपने करेक्टर्स के अंदर, वैसी स्पिरिट अपने करेक्टर्स में नहीं डाल सकते। इवन के जो कि प्योर स्पिरिट्स होती हैं करेक्टर्स की, ये उनसे उनकी स्पिरिट भी स्नैच कर लेते हैं, छीन लेते हैं। फिर नेक्स्ट लाइन है, स्क्रीन पे शो हो रही है। अच्छा, Your voice went over the fields towards Grantchester, कि तुम्हारी आवाज़ ग्रैंडचेस्टर तक गई। ये एक प्लेस का नेम है। इस लाइन में ये Chaucer को रेफर करे कि Chaucer तुम्हारी जो आवाज़ है, तुमने जो लिखा है ना, वो ग्रैंडचेस्टर तक गया है, यानी कि ग्रैंडचेस्टर एक बड़ा हरियाला इलाका है। तो कहते हैं it must have sounded lost. तो मुझे भी ना भूल जाना चाहिए जो कुछ हो रहा है, जो कुछ क्रिटिक्स कर रहे हैं, लेकिन बट the cows, ये जो क्रिटिक्स हैं क्या करते हैं, ये बाज ही नहीं आ रहे अपनी हरकतों से। ये less knowledgeable persons, less knowledgeable scholars, अपने आप को स्कॉलर्स कहते हैं, लेकिन ये एक काउ की तरह के हैं जो कि न्यूनेस चाहते ही नहीं हैं।
But the cows watched, then approached. They appreciated Chaucer. You went on and on. Here were reasons. अब क्या है, यहाँ पे दो बातें थी ना, मैंने कहा दो ग्रुप के हैं। एक ग्रुप है जो रीडर है, पढ़ता है Chaucer को, पढ़ के एंजॉय करता है। दूसरा क्रिटिक है। क्रिटिक Chaucer को क्यों पढ़ रहा है, क्यों सुन रहा है, क्रिटिसाइज करने के लिए नेगेटिव वे में। अब वहाँ पे कहता है, कहता है ये क्रिटिक तो बाज नहीं आने वाले, you went on and on, यानी कि रीडर तुम जो पढ़ रहे हो तुम तो पढ़ते जा रहे हो, पढ़ते जा रहे हो, लेकिन here were reasons to recite Chaucer. Chaucer को पढ़ने के लिए भी वजह क्या है, कहता है अब वजह ये है कि then came a wife of Bath, उसका character wife of Bath, wife of Bath ऐसा करेक्टर जो कि वाइफ ऑफ बाथ भी कहा जाता है इसको, ये टेम्पटेशन की वजह से फेमस है, करप्ट करेक्टर है, ठीक है, जो कि मर्दों को वर्गलाती है, उस लिहाज से करेक्टर फेमस है थ्रू आउट द Literature.
कहते हैं रीडर तो इनको पढ़ते जाते हैं Chaucer को इंजॉय करने के लिए, लेकिन वहाँ पे जो कुछ नेगेटिव रीडर होते हैं, यानी कि जो क्रिटिक होते हैं नेगेटिव वे में जो पढ़ते हैं Chaucer को, वो क्यों पढ़ते हैं? कहते हैं जब वहाँ पे विफ ऑफ बैथ का करेक्टर आता है ना, उसको लेके सारे इकट्ठे हो जाते हैं। To your favourite character in all literature, जो कि पूरे Literature के अंदर फेवरेट करेक्टर काउंट होता है, क्यों? टेम्पटेशन की बेस पे। You were rapt and the cows were enthralled. Rapt मतलब दिलचस्पी रखना, एंड एंथ्रॉल्ड फैसिनेट होना चार्म से, ब्यूटी से, कि जो पढ़ने वाला है वो तो मगन होके पढ़ रहा है, लेकिन जो सुनने वाले मतलब काउज हैं, जो क्रिटिक है, वो भी एंथ्रॉल्ड हो जाते हैं, फैसिनेट हो जाते हैं, वो भी इसके अंदर बड़े दिलचस्प लेके बात सुनने लग पड़ते हैं। क्यों? विफ ऑफ बाथ आ गई है, टेम्पटेशन वाला करेक्टर है, ज़रा अटेंटिव होके सुनते हैं। They shoved jostled shoulders making a ring. अब क्या है, सर्कल की फॉर्म में ग्रुप बना के जी बैठ गए हैं, रीडर तो रीडिंग कर रहा है, ये गौर से सुन रहे हैं उसकी बातों को। To gaze into your face with occasional snorts, कि घूर घूर के चेहरे को देखते हैं, ओकेजनल स्नॉट के मौके के हिसाब से नाक फुलाने लग पड़ते हैं गुस्से के साथ। अब हुआ क्या कि यहाँ पे ये सीन दिखाया गया है कि जब वो रीडर रीडिंग कर रहे थे तो ये जो काउज होते हैं ये भी इकट्ठे होके उनकी बातों को सुन रहे थे, एक दूसरे को कंधे मार रहे थे, जैसे शरारती सेंस में नहीं मारते फजूल बातों के ऊपर वैसे। और कहते हैं जब वो रीडिंग ख़त्म होने वाली है, बिफोर बात का करेक्टर ख़त्म होने वाला है, उसके बाद क्या याद करते हैं जी, ये रीडर के फेस को घूरना शुरू कर देते हैं और विद ओकेजनल स्नॉट्स, स्नॉट्स मतलब नाक मुँह चढ़ा चढ़ा कर अजीब व गरीब तरीके से। Of exclamation renewed their astounded attention, ears angling to catch every inflection. तुम क्या करते हो, तुम चालबाजी से, एंगलिंग होता है चालबाजी, तुम चालबाजी से दोबारा से उनकी अटेंशन अपनी तरफ लेने की कोशिश करते हो। मतलब कानों के अंदर ना ऐसी बात करके मजाक उड़ाना कि हमने क्या सुना है, ये क्या पढ़ रहा था अभी, इसमें कितनी बातें सच, सच हैं, किन के ऊपर हमने क्रिटिसाइज़ करना है, ये सब कुछ। Keeping their odd six feet of reverence away from you, यानी कि जो रीडर है उससे इतना दूर रह के उनके ऊपर मजाक उड़ा रहे होते हैं कि पढ़ क्या रहा था, ठीक है, खुद पहले ये कान लगा लगा के सुन रहे हैं काउस, और उसके बाद क्या कर रहे हैं, खुद ये काउस क्रिटिसाइज कर रहे हैं, हंस रहे हैं इसके ऊपर कि पढ़ क्या रहा था। You just could not believe it, तुम इस पर यकीन भी नहीं कर सकते हो। And you could not stop, what would happen if you were to stop. अब यहाँ पे रीडर को कहा गया है, कहता है लिसनर जो थे यानी कि क्रिटिक्स थे वो तो कुछ कर रहे थे ना, मजाक उड़ा रहे थे, एक दूसरे को कोनियाँ मार रहे थे, सर्कल के अंदर बैठ के गप्पे शप्पे मार रहे थे, लेकिन कहता है you could not stop, तुम जो ना, ना तो इनकी ये यकीन कर सकते हो, ना तुम रुक सकते हो, क्योंकि तुम तो रीडिंग कर रहे हो, तुम तो रीडिंग के अंदर अब्जॉर्ब हो। What would happen if you were to stop, अगर तुम रीडिंग करने से रुको तो फिर पता क्या होगा, वुड दे अटैक यू, क्या वो तुम पे हमला करेंगे, scared by the shocks of silence और वांटिंग मोर।
कि तुम जो पढ़ रहे थे उसके ऊपर तुम पे अटैक करेंगे, तुम क्या पढ़ रहे थे, ठीक है। Scared by the shock of the silence और वांटिंग मोर, या तो वो खौफजदा हो जाएंगे कि खामोशी क्यों हो गई है, या फिर कहेंगे और सुनाओ तुमने जो पढ़ा, और सुनाओ, वांटिंग मोर। तो तुम क्या करो, so you had to go on, तुम अपनी रीडिंग को कंटिन्यू रखो, ठीक है, स्टॉप ना करो। You went on, तुम जारी रखते हो। And twenty cows stayed with you hypnotise. Twenty cows मतलब ट्वेंटी क्रिटिक्स हैं इकट्ठे बैठे हुए हैं, स्टेड विद you तुम्हारे साथ बैठे, हिप्नोटाइज, हैरान हो जाएंगे, हिप्नोटाइज हो जाएंगे। How did you stop? तो ये दो ग्रुप से बात कर रहे हैं ना, एक रीडर जब भी रुकने की पढ़ने की बात कर रहा है, स्टॉप करने की बात कर रहा है, तो ये रीडर से मुखातिब है, और दूसरा लिसनर जो कि क्रिटिक है उससे। तो कहता है वहाँ पे अब इसके साथ तीन काउज, ट्वेंटी काउज रह गई हैं जो कि हिप्नोटाइज फॉर्म में है, मतलब लाइक मदहोश हुई हुई हैं, इसकी खो के इसकी बातें सुन रही हैं। How did you stop, तुम कैसे रोकोगे? I can not remember you stopping, मुझे नहीं याद तुम रुक रहे हो। I imagine they reeled away, मैं तो ये इमेजिन करता हूँ वो लड़खड़ाना शुरू हो गए, मदहोश हो गए, rolling eyes as if driven from their fodder. Reeled away क्यों? क्योंकि उन्होंने पीछे हमने पढ़ा था ना वाइन पी थी, चैम्पियन पी हुई है, तो वो पी के यहाँ पे हंस रहे हैं, क्रिटिसाइज भी करें नेगेटिव वे में, और ये न्यू राइटर्स हैं, ठीक है। और रील्ड वे डगमगा के चल रहे हैं इसलिए क्योंकि उन्होंने ड्रिंकिंग की हुई है। रोलिंग आईज, आंखें घूम रही हैं, as if driven from their fodder, और ऐसे घूर के देखें जैसे उनसे उनका चारा दूर हो गया। फोडर कहते हैं ना चारा जो गाय खाती है वो वाला। I imagine I shooed them away, shooed मतलब शू शू करके हम बिल्ली भगाते हैं ना वो। I imagine I shoo them away but your sostenuto rendering of Chaucer, sostenuto कहते हैं रिसाइटिंग करना, नज़में पढ़ना। कहता है मुझे या-, याद है मैं तो उनको भगा दिया था कि इनको, इन काउस को, लेकिन तुम जो चौसर को पढ़ रहे थे, तुम जो चौसर की नज़मों को पढ़ रहे थे, was already perpetual. What followed found my attention too full and had to go back into oblivion. तो अब उनसे चारा दूर हट गया था फैडर, और अगर तुम अब पढ़ना बंद कर दोगे तो क्या करेंगे? उन्होंने तो तनकीद करनी थी ना, उन्होंने क्रिटिसाइज करना था। जब तुमने स्टॉपिंग पढ़ना बंद कर दिया तो उससे क्या होगा, वो फिर अब फर्दर क्रिटिसाइज कैसे करेंगे नेगेटिव वे में? कौन? काउस। काउस कौन है यहाँ पे? क्रिटिक्स। क्रिटिक्स कौन से जो कि नेगेटिव वे में चौसर को क्रिटिसाइज कर रहे थे वो। तो चौसर ये कह, सॉरी, Ted Hughes ये कहता है कि मुझे आगे बढ़ना चाहिए, मुझे ये शू करके इन जानवरों को यहाँ से भगा देना चाहिए। शू यहाँ पे ओनोमेटोपिया यूज़ किया है, साउंड यूज़ किया है बिल्ली को भगाने का, जानवरों को भगाने की आवाज़, शू शू। तो तुम चौसर की जिस तरह से रीडिंग कर रहे हो वो तो एक रिमार्केबल काइंड ऑफ रीडिंग है और परपेचुअल है, हमेशा रहेगी, ठीक है, ऑलरेडी परपेचुअल। चौसर तो इसको एक स्टेटस दे गया, एक रिमार्क दे गया, एक नेम दे गया। What followed, और जो भी चौसर की राइटिंग को, रीडिंग को फॉलो करेगा, found my attention too full, उसको मेरी भी अटेंशन पूरी की पूरी मिलेगी, क्योंकि मैं खुद भी चौसर का फॉलोअर हूँ और जो चौसर को फॉलो करता है मैं उसको फॉलो करता हूँ, उसको अपनी प्रॉपर अटेंशन देता हूँ। And had to go back into oblivion. Oblivion means unconscious state. तो कहता है मैंने जो भी कमेंट्स दिए हैं मैं उन सबसे माजरत ख्वाह हूँ।
मैं अब अनकॉन्शियस स्टेट में जाता हूँ। Had to go back into oblivion, यानी कि मैं ऐसी स्टेट जिसके अंदर सब कुछ भूल चुका होता हूँ, मैं उस स्टेट में जाता हूँ। तो एंड पे राइटर ने क्या किया, राइटर ने सारे कमेंट्स भी पास कर लिए, क्रिटिक्स को अच्छी खासी सुना भी दी, उनको लेस नॉलेजेबल भी कह दिया, उनको काउस भी कह दिया, उनको भरी भुली सुना कर, बुरी भली सुना कर एंड पे कह दिया had to go back into oblivion, यानी कि मैं ये सब कुछ भूल जाना चाहता हूँ, जो जो मैंने कहा उसके लिए माफ़ी, यानी कि अपना काम भी कर लिया और एंड पे माफ़ी भी मांग ली और अपनी पोएम भी कंप्लीट कर ली। तो पूरी पोएम जो थी वो ट्रिब्यूट थी Chaucer को। इसने Chaucer के स्टाइल को अप्रिशिएट किया, उसकी ह्यूमर को अप्रिशिएट किया, उसके राइटिंग स्टाइल को, उसके वर्क्स को, उसके क्रिएटिवनेस को, उसके रियलिस्टिक एटीट्यूड को, इन सब को इसने अप्रिशिएट किया। ऑन द अदर हैंड इसने इसमें दो ग्रुप्स दिखाए लोगों के, एक रीडर था जो कि Chaucer को अप्रिशिएट करते हुए पढ़ रहा था, ऑन द अदर हैंड एक लिसनर था जो कि क्रिटिक्स का ग्रुप था, क्रिटिक्स जो कि Chaucer को सुन रहे थे to criticise him in a negative way. तो जो नेगेटिव वे में क्रिटिसाइज करने के लिए सुन रहे थे उनके लिए इसने काउस का वर्ड यूज़ किया है। तो I hope कि आपको ये सारी पोएम अच्छे से क्लियर हो चुकी होगी, कोई भी कंफ्यूजन बाकी नहीं रही होगी। Thank you so much for watching this video. Video पसंद है तो लाइक भी करिएगा, कमेंट भी करिएगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करिएगा। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में अगले लेक्चर के साथ, तब तक के लिए अल्लाह।